भी जा सकता है और यदि आपके पास thermal printer है और आपके thermal printer receipt की size सही नहीं आ रही है या receipt इतना clear नहीं निकल पा रही है तो जो आज हम यहाँ setting बताने वाले हैं आप भी इस setting को कीजिए और आपकी thermal printer setting में आने के बाद आपको यह screen दिखेगा यहाँ आपको मिलेगा default browser इस पे click दिखेगे उसके बाद आपको ऐसा screen मिलेगा और यहाँ पर हमारा पहले में यह वाली option ना हो जो आपका Microsoft browser हो तो कोई दिक्कत नहीं है और आपको यहाँ एगा और यहाँ पर आपको अगर आपका do not allow है या default है तो आप इसको यह वाली setting जब रहीगी आपके Microsoft browser में तभी आप अपने system के type here to search या search बार में जाइए और यहाँ आपको type करना है internet option जो उन सर्च किया है internet ही केवल लिखे तो हमारे सामने आ गया internet option इसको करेंगे और उसके बाद हमें यहाँ नीचे मिल रहा है learn more about toolbars